हमारे साथ इस वक्त बातचीत के लिए मौजूद हैं कांग्रेस की विधानमंडल दल की नेता आराधना मिश्रा मोना जी। मैम, अगर बात करें तो अखिलेश यादव ने 2019 के गठबंधन के बाद पहली बार mayawati पर हमला बोला है और कहा है बीएसपी BJP की B-Team है, mayawati खुद की बनाई हुई जेल में रहती हैं जिसके जेलर दिल्ली में है।
देखिए, ये जो गठबंधन हुआ था वो क्यों टूटा और क्यों बना था, इस पे तो चर्चा करने का विषय नहीं है। पर एक बात से मैं बिल्कुल सहमत हूं अखिलेश जी के कि mayawati जी वाकई उन्होंने उत्तर प्रदेश की राजनीति को, को जिसने उनको लगातार तीन बार मुख्यमंत्री बनाया और उत्तर प्रदेश की राजनीति में उन्होंने उनको एक समुदाय ने, उनको प्रदेश की जनता ने हमेशा उनका साथ दिया। उस जनता को जब आवश्यकता थी 2022 के चुनाव में, तो उस जनता को, को उन्होंने धोखा दिया। इस बात से मना नहीं, इनकार नहीं किया सकता। और स्पष्ट क्या है आप देखिए, जैसे जब भी चुनाव हुआ, पूरा चुनाव के क्रम में मुझे आप बता दीजिए कि कितनी जगह mayawati जी पब्लिक मीटिंग करने गई, समाज बीएसपी के कैंडिडेट्स के समर्थन के लिए क्या उन्होंने वोट मांगा, या उनके काडर का कोई बड़ा नेता ने पब्लिक रैली की। हर पार्टी के, चाहे वो बीजेपी रही हो, कांग्रेस रही हो, सपा रही हो, अन्य दल जो राजनीतिक दल थे, वो सब लोगों ने, आ, सब लोग सड़क पे नजर आए, चुनाव लड़ते नजर आए। पर आप मुझे बता दीजिए कि कौन सी राजनीतिक कार्यक्रम या रैली mayawati जी ने की। तो कहीं ना कहीं ये सवाल जो अखिलेश जी ने उठाया है, ये उत्तर प्रदेश की जनता के मन में, ये तो हम लगातार, और ये तो अखिलेश जी ने आज उठाया, हम तो चुनाव के दौरान हम ये तो मांग करते रहे कि भाई बीएसपी को हमारे या तो जो एक हम एक बड़ा फ्रंट बना रहे हैं, या तो उसमें हमारे साथ आए, और नहीं आए तो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लड़ाई जो लड़ी जा रही है उसमें बीजे बीएसपी अपना स्टैंड क्लियर करे। ना कभी उन्होंने अपना स्टैंड क्लियर किया और ना ही वो घर से कभी बाहर निकली। तो ये तो बात तो सार्वजनिक है, स्पष्ट है, इसमें कोई नया बयान और कोई नई चीज तो आज की तारीख में है नहीं।
अखिलेश जी के बयान से आप सहमत हैं?
ये अखिलेश जी का बयान नहीं है, ये कांग्रेस का बयान है जिसको अखिलेश जी ने दोहराया है। ये सवाल हम लोगों ने लगातार, आप देख लीजिए 2022 के चुनाव के पहले से प्रियंका जी ने, हम सब लोगों ने ये सवाल उठाया था और ये बराबर कहा था कि अगर ये चुनाव बीएसपी बीजेपी के खिलाफ वाकई वो मुद्दा पे लड़ना चाहती, कभी-कभी ट्विटर पे हलचल दिखाई दे जाती थी, कभी-कभी कहीं-कहीं बयान दिखाई दे जाते थे, तो अगर वाकई स्पष्ट है तो उनको सड़क पे जनता के मुद्दों को उठाना चाहिए। क्यों नहीं उन्होंने उठाए उत्तर प्रदेश की जनता के मुद्दों को? लॉ एंड ऑर्डर पे कभी नहीं बोली, कभी उन्होंने किसी मुद्दे पे, महंगाई पे और कभी किसी पे नहीं उन्होंने बीजेपी को घेरा। तो ये कहीं ना कहीं जो ये साठगांठ थी, वो उनकी जो एक्टिविटी थी या पार्टी की थी, वो स्पष्ट हो गई थी। तो आप देखिए उसका परिणाम है भारतीय बीएसपी जो इतनी बड़ी पार्टी थी जिसने कई बार सरकार बनाई, आज सिमट कर एक, एक सीट पे रह गई है।
मैम, इसके अतिरिक्त एक और सवाल है कि जिस तरीके से ओम प्रकाश राजभर ने भी बयान दिया है कि अखिलेश यादव मायावती मायावती पर तो बयान दे रहे हैं, लेकिन एसी से बाहर नहीं निकल रहे हैं, और यह भी कहा है कि पीएम के लिए सबसे योग्य उम्मीदवार अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही हैं।
मुझे तो आज तक ये राजनीति समझ में नहीं आई। मुझे तो वो भी याद है कि 2017 के चुनाव के पहले राजभर जी ने क्या बयान दिया था, उसके बाद वो सरकार में भी शामिल रहे। फिर उसके बाद 2022 का चुनाव उन्होंने ये कहकर के सपा के गठबंधन के साथ लड़ा कि भारतीय जनता पार्टी ने उनको जो मुद्दे थे, बैकवर्ड के जो आरक्षण के मुद्दे थे और जनगणना के मुद्दे थे, इन सब मुद्दों पर धोखा दिया, इसलिए वो सपा के साथ अलायंस में चुनाव लड़ रहे हैं। चुनाव हो गया। अब चुनाव के चार महीने बाद ही उनको फिर वही राग उनका शुरू हो गया। तो मुझे नहीं समझ में आता है कि उनके मुद्दे क्या हैं, वो राजनीति में किस चीज को सपोर्ट कर रहे हैं और कब तक सपोर्ट करेंगे और कब नहीं करेंगे। तो ये अनिश्चितता जो होती है ये बहुत लंबे समय तक नहीं चलती। और जिस जहां जब आप राजनीति करते हैं, जनता आपको एक विश्वास के साथ वोट देती है और उस विश्वास को जब आप खो देते हैं, इतनी जल्दी जल्दी अपने आप स्टैंड को बदलते हैं, बयान बदलते हैं, तो ये उचित नहीं है इस देश की, इस प्रदेश की राजनीति के साथ। जहां तक उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी जी पर अपनी की टिप्पणी की है, ये उनकी व्यक्तिगत राय हो सकती है, वो दे सकते हैं इस राय को।
एक आखिरी सवाल है, वो प्रकाश राजभर ने यह भी कहा है कि नीतीश कुमार कितना भी लोगों के साथ बातचीत कर लें, लेकिन पीएम के लिए मोदी उम्मीदवार है, विपक्ष के पास कई सारे पीएम के उम्मीदवार हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी इसमें जो राजभर जी कह रहे हैं कुछ गलत नहीं कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी में तो डिक्टेटरशिप है, वहां तो एक ही नाम चलता है, एक ही का एक ही एक ही का झंडा बुलंद रहता है। जहां तक विपक्ष की बात है, खासकर कांग्रेस पार्टी की बात है, हमने हमारे पास तो कोई, हमने किसी चेहरे को नाम नहीं दिया। हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि हम एक फ्रंट, जो भी भारतीय जनता पार्टी पे के खिलाफ जो मुद्दे हैं देश के, महंगाई है, बेरोजगारी है, इन सब मुद्दों पर अगर कांग्रेस के साथ आकर के जो दल आना चाहते हैं वो आए, इस लड़ाई को लड़े और जो सबकी सहमति से प्रधानमंत्री का चेहरा होगा उसको बनाया जाएगा।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए है कांग्रेस विधानमंडल दल की नेता आराधना मिश्रा, जिनका कहना है कि कांग्रेस जो बयान इतने महीनों से दे रही थी उसी बयान को अखिलेश यादव ने दोहराया, इसमें कोई नई बात नहीं है। बीएसपी उसी तरीके से काम कर रही है जैसे कि बीजेपी को समर्थन हो सके। कैप्शन विपिन कुमार के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।